जय श्री राम दोस्तों, आज 15 अगस्त 2020 के जितने सारे मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स होंगे हम आपको इस वीडियो में कवर कराने वाले हैं। तो चलते हैं दोस्तों, पहला क्वेश्चन, हाल ही में विश्व अंगदान दिवस कब मनाया गया? तो विश्व अंगदान दिवस 13 अगस्त को मनाया गया है। ये दिवस क्यों मनाया जाता है? तो अंगदान के प्रति जागरूकता लोगों में बढ़ाने के लिए विश्व अंगदान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में, में किस राज्य ने अगले सत्र में अपना खुद का शिक्षा बोर्ड बनाने का घोषणा किया है? तो किस राज्य ने? तो दिल्ली। दिल्ली में सुगंधित तंबाकू पर प्रतिबंध लगाया गया है और भारत का यह पहला राज्य है जहां प्लाज्मा बैंक खोला गया है और मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना यहाँ लागू किया गया है। तो कहाँ? दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिकी डेमोक्रेटिक पार्टी ने भारतीय मूल की किस महिला को उपराष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए चुना है? तो ये किसे चुना है? तो कमला हैरिस को चुना है उपराष्ट्रपति के लिए। अब ये कहाँ के उपराष्ट्रपति? अमेरिका के हैं, के लिए चुना गया तो अमेरिका। अमेरिका हाल ही में डब्ल्यू एच ओ से अलग होने की घोषणा किया है और पाकिस्तान इंटरनेशनल उड़ान पर प्रतिबंध लगाया है और स्काई अमेरिका ने स्काई क्रिकेट से वापस होने का फैसला किया है सदस्यता, और अमेरिका ने शेयर मार्केट में जितने सारे चाइनीज कंपनी हैं उनको डिलीट करने का किया है, उनको डिलीट कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन चार है, हाल ही में Arrow, Arrow two ballistic missile interceptor का सफल परीक्षण किसने किया है? परीक्षण किया किसने किया है? तो इसका सफल परीक्षण इजराइल ने किया है। तो इजराइल का राजधानी कहाँ है? यरूशलेम। यहाँ का संसद कौन है? तो मैक्सिक। यहाँ एक स्टेट का नाम बदलकर गुरु रविंद्रनाथ टैगोर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है, हाल ही में चुनाकरा रामन कुट्टी का निधन हुआ, ये कौन थे? तो ये मलयालम गीतकार थे। कौन थे? मलयालम गीतकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का नए नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन बने हैं? तो इसका एग्जीक्यूटिव चेयरमैन किसका? तो इंडियन बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का तो एस एस मुंद्रा ने बना है। कौन बना है? तो एस एस मुंद्रा। और ऑप्शन में क्या है? सोमा मंडल। सोमा मंडल जो सेल कंपनी का क्या बने हैं? तो अध्यक्ष बने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में दो फ्लाईओवर का नाम रखा गया? एक फ्लाईओवर को क्या तो सुषमा स्वराज और दूसरा फ्लाईओवर अरुण जेटली के नाम पर रखा गया। तो किस राज्य में है? ये गुजरात राज्य में रखा गया है। तो गुजरात के क्या है? गुजरात के मुख्यमंत्री आनंद विजय रूपानी, यहाँ के गवर्नर कौन है? तो आचार्य देवव्रत। और गुजरात में first in solar roof top installation किया गया है। गुजरात का पहला मतलब भारत का पहला पुलिस है जो गुजरात में राज्य में first in India introduction to taser gun से, से सुसज्जित किया गया है। टेसर गन तो इसमें करंट गन होता है, इसको छोड़ने पर करंट का एहसास लगने पर कुछ समय के लिए मूर्छित हो सकता है। और क्या है, सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान कहाँ लागू किया गया? तो ये गुजरात में। उम्बारे आंगनबाड़ी नामक अनूठी पहल कहाँ लॉन्च किया गया? तो गुजरात में। और गुजरात जो मछली उत्पादन में दूसरा स्थान पर है। और पहला स्थान पर कौन है? तो पहला स्थान पे तमिलनाडु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में राधा भाटिया की किस book international cook cook book award से सम्मानित किया? तो राधा भाटिया का एक पुस्तक था, उसका क्या नाम था? तो उसका नाम है लस्सी, उस पुस्तक का नाम। और उन यही पुस्तक के कारण उन्हें इंटरनेशनल कुक बुक अवार्ड से सम्मानित किया गया। किन्हें? तो राधा भाटिया को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन है, हाल ही में किस देश की cricket Laura Marsh Laura Marsh ने संन्यास की घोषणा की है? तो किस देश की है? तो लॉरा मार्श इंग्लैंड देश की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने फिट इंडिया फ्रीडम रन का आयोजन किया है? तो इसका आयोजन किसने किया? तो खेल मंत्रालय ने किया है। ये 15 अगस्त से 2 अक्टूबर तक चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, हाल ही में मूल्य निगरानी और संशोधन इकाई का स्थापना कहाँ की जाएगी? तो इसका स्थापना कहाँ की जाएगी? तो इसका कर्नाटक में। अब आते हैं कर्नाटक। कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन? तो बी एस येदियुरप्पा। यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो वजुभाई वाला। और कर्नाटक में online coaching platform get get go का शुभारंभ किया गया है। और कर्नाटक में अपथा मित्रा ऐप एवं मेघ संदेश ऐप लॉन्च किया गया है। और कोरोना वॉच ऐप भी लॉन्च किया गया है। दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बनाया जा रहा है हुबली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में मानसून से सर्वाधिक प्रभावित समुदाय की सहायता की घोषणा की थी, किसने किया है? तो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका तो संयुक्त राष्ट्र ने संयुक्त राष्ट्र ने भारत में मानसून से सर्वाधिक प्रभावित समुदाय को सहायता देने की घोषणा की है। अब बात क्या संयुक्त राष्ट्र, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1965 में हुआ था और 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। और इसका चेयरपर्सन कौन है? Antonio Guterres. Next question thirteen, हाल ही में किस राज्य सरकार ने रेहड़ी पटरी वालों को बीस हजार रुपया तक कर्ज उपलब्ध कराने की घोषणा की है? तो किस राज्य की सरकार ने? तो ये दिल्ली राज्य, सॉरी, किस राज्य किस तो दिल्ली राज्य की सरकार ने किया है। दिल्ली राज्य यहाँ फाइव टी प्लान लॉन्च किया गया है और तंबाकू सुगंधित सुगंधित तंबाकू पर क्या लगाया है? प्रतिबंध लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या है? हाल ही में किस योजना के तहत राज्यों की रैंकिंग जारी की गई है? तो किस योजना के तहत? तो अमृत योजना के तहत इस राज्यों का रैंकिंग जारी किया गया है। तो इसमें पहला स्थान पर रहा उड़ीसा, दूसरा स्थान पर चंडीगढ़ है और तीसरा स्थान पर तेलंगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पर्यावरणीय घटनाओं के कारण नुकसान का सामना करने करने वाले किसानों के लिए योजना शुरू है की है? तो किस राज्य की सरकार ने? तो गुजरात राज्य की सरकार ने पर्यावरणीय घटनाओं के कारण नुकसान का सामना करने वाले किसानों के लिए क्या शुरू किया? तो एक योजना शुरू किया है। तो किस राज्य के हैं ने शुरू किया? तो गुजरात राज्य ने किया शुरू। थैंक यू दोस्तों, मेरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय श्री राम।